Today's lecture of different type of level transmitters. Friends आज के इस लेक्चर में बेसिकली हम अलग अलग तरीके के level transmitters के बारे में डिस्कस करेंगे, जिनको केमिकल इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है। सो फ्रेंड्स अगर आपको मेरे लेक्चर अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना ज़्यादा अपने फ्रेंड्स से शेयर कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए। फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करते हैं different types of level transmitters की। तो friends basically in level transmitters को दो तरीके से क्लासीफाई किया जाता है। पहला होता है पॉइंट लेवल मेजरमेंट और दूसरा होता है continuous level measurement. Friends point level measurement में क्या रहता है कि आपने इसको एक पर्टिकुलर पॉइंट पे लगाया है। जब आपका जो भी आपको लेवल मेजरमेंट करना है, जब वो लेवल उस पॉइंट को क्रॉस करेगा, ये सेंसर आपका तभी रीडिंग देना शुरू करता है। फ्रेंड्स इस तरीके के सेंसर को बेसिकली बोलते हैं पॉइंट लेवल मेजरमेंट सेंसर। और कॉन्टिन्यूअस मेजरमेंट सेंसर आपका बिल्कुल जब टैंक में बॉटम से मटेरियल आने लगेगा, वहाँ से लेके वो टॉप तक जाते जाते वो पूरा का पूरा लेवल आपको मेजर करके देता है। उसे बोलते हैं continuous level measurement. So friends basic distinguish हम दो तरीके से करते हैं, पॉइंट लेवल मेजरमेंट और continuous. Point level measurement basically जिस पॉइंट पे आपका एलटी लगा है ये वाला, ये उस पॉइंट से नीचे की आपको कोई भी रीडिंग नहीं देगा। ये आपको रीडिंग देना तभी शुरू करता है जब आपका जो लेवल फ्लूइड है या जो लिक्विड है उसका लेवल उस पॉइंट को क्रॉस कर जाता है जहां पे एलटी लगाया गया है। और कॉन्टिन्यूअस लेवल आपका, ये आपका टैंक के बॉटम से जब मटेरियल आने लगता है, ये तब से लेके आपको जब तक आपके टैंक में जहां तक का लेवल है ये आपको पूरा का पूरा लेवल दिखाता है। सो फ्रेंड्स बेसिकली का फर्दर क्लासिफिकेशन जो किया गया है वो पॉइंट टाइप लेवल मेजरमेंट का है, float switch, capacitance type, optical type and tuning fork type. जबकि कॉन्टिन्यूअस लेवल मेजरमेंट्स को फर्दर क्लासीफाई किया गया है ultrasonic type, radar type and differential pressure type. So friends हम इन सारे के सारे अलग अलग तरीके के आपके level transmitters के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे आगे की स्लाइड्स में। सो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करते हैं float type level transmitter. Friends float type level transmitter के केस में आप चाहे ये वाला डायग्राम देखिए चाहे ये वाला डायग्राम, बेसिकली एक फ्लो, एक फ्लोट वॉल्व जैसा लगा रहता है। जैसे जैसे पानी का लेवल बढ़ता है वैसे वैसे ये फ्लोट ऊपर की तरफ मूव करता है। आप उसे देखिए चाहे आप ये नीचे का डायग्राम देखिए, जैसे जैसे पानी का लेवल बढ़ता है ये फ्लोट ऊपर की तरफ मूव करता है। और बेसिकली बाहर एक मैग्नेटिक सेंसर जैसा लगा होता है जो बेसिकली इस फ्लोट के हिसाब से आपको रीडिंग्स देता है कि आपका जो आपका अंदर पानी का लेवल है वो कितना है। सो फ्रेंड्स इस तरीके के वर्किंग प्रिंसिपल को बेसिकली बोलते हैं फ्लोट टाइप level transmitter, जहां पे बेसिकली आपका एक फ्लोट रहता है जो जैसे ही पानी का लेवल बढ़ता है तो उसकी उससे लगने वाली बायोएंट फोर्स की वजह से वो ऊपर की तरफ मूव करता है और बेसिकली उसके ऊपर की तरफ मूवमेंट की वजह से बाहर एक सेंसर लगा रहता है जो उस मूवमेंट को डिटेक्ट करता है और आपको रीडिंग्स देता है कि आपका लेवल कितना है।
अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की। सो फ्रेंड्स इसका पहला एडवांटेज ये है कि इसका सिंपल कंस्ट्रक्शन होता है। It is is insensitive to changes in density density में किसी भी तरीके के जो चेंजेस होते हैं, वो इस पर कोई भी इंपैक्ट नहीं डालते हैं। It can be use with corrosive liquid इसको हम कोरोसिव लिक्विड के साथ भी इजिली यूज़ कर सकते हैं। बट फ्रेंड्स इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो it is sensitive to turbulence अगर कोई टर्बुलेंस हो जाएगा तो ये उसमें आपको गलत रीडिंग्स दे सकता है। इसको बेसिकली हम वहाँ पे यूज़ करते हैं जहाँ पे रीजनेबली क्लीन लिक्विड्स रहते हैं। जहाँ पे जो लिक्विड्स होते हैं वो हमारे क्लीन होने चाहिए। It is both suitable in low pressure oblique atmospheric pressure only ये हमारा लो प्रेशर या फिर एटमॉस्फेरिक प्रेशर ऑपरेशंस में ज़्यादा सूट किया जाता है, ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। बेसिकली हाई जहाँ पे फुल वैक्यूम है वहाँ पे हम इसको प्रेफर नहीं करते हैं because ये हमारा गलत रीडिंग्स दे सकता है। फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टाइप नेक्स्ट टाइप है मेरा वाइब्रेटिंग फोक टाइप फ्रेंड्स इस केस में देखिए, यहाँ पे मेरा transmitter लगा हुआ है, इसमें बेसिकली अंदर एक फोक लगी हुई है। ये फोक क्या करती है, पानी का लेवल जैसे ही ऊपर या नीचे की तरफ़ होता है, ये फोर्क आपकी वाइब्रेट होना शुरू हो जाती है। सो फ्रेंड्स ये जो बाहर लगा हुआ सेंसर है, ये इसकी वाइब्रेशंस को मेजर करता है कि ये फोर्क कैसे वाइब्रेट कर रही है और ये उसके हिसाब से आपको बाहर रीडिंग्स देता है कि अंदर आपका टैंक के अंदर लेवल कितना है। फ्रेंड्स दोबारा समझिए, इसमें बेसिकली जो आपका सेंसर है उसमें एक फोर्क लगी हुई है। ये फोर्क क्या करती है, आपके पानी के लेवल में जैसे ही पानी का लेवल कम या ज़्यादा होता है, वाइब्रेशंस होती हैं आपकी, एयर की वाइब्रेशन होती है, फिर पानी जब ऊपर की तरफ़ जाएगा तो पानी के कॉन्टेक्ट में आने से वाइब्रेट करता है। तो बेसिकली ये उन वाइब्रेशंस को मेजर करता है और उन वाइब्रेशंस के हिसाब से ये आपको ये बताता है कि आपका जो लेवल है वो लेवल कितना है अंदर टैंक के। फ्रेंड्स इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की बात करें तो it is not affected by any surface disturbance. अगर कोई भी सरफेस डिस्टर्बेंस होता है या टर्बुलेंस होता है, फोमिंग होती है, उससे इसको कोई भी अंतर नहीं पड़ता है, ये आपको एग्जैक्ट रीडिंग देगा। It is preferred for high temperature fluid compatibility. अगर कहीं पे आपको हाई टेम्परेचर ऑपरेशन के लिए जाना है तो वहां पे भी आप इसे यूज कर सकते हैं। इसका काफी छोटा साइज रहता है, ये इसका एक और एडवांटेज है। इसे प्रेशराइज्ड रिएक्शंस और इवैक्यूएटेड वेसल्स में भी यूज किया जा सकता है, उससे भी इनके परफॉर्मेंस पे कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ता है। मीन्स अगर कहीं पे आपको प्रेशर रिएक्शन करानी है या फिर अंडर वैक्यूम तक जाना है तो उसके, उससे इसके इंपैक्ट, इसके मेजरमेंट पे कोई मेजर इंपैक्ट नहीं आता है। अब फ्रेंड हम बात करते हैं इसकी डिसएडवांटेज की। अगर हमारा कोई थिक या स्टिकी लिक्विड होगा तो वो क्या होगा, इसके सरफेस पे चिपक जाएगा, जिसकी वजह से इसके जो सेंस करने की पावर है वो कम हो जाएगी, because vibrations पे इंपैक्ट आएगा। सो फ्रेंड्स ये इसका एक डिसएडवांटेज होता है। सेकेंड, फाउलिंग कैन, अगर कहीं पे फाउलिंग हो रही है, डर्ट जमा हो रही है, तो उससे भी इसकी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पे इंपैक्ट आएगा और ये गलत रीडिंग देगा। थर्ड वन is इसका जो कॉस्ट है वो काफी हाई होता है।
फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करते हैं basically conductivity type level transmitter की। तो फ्रेंड्स कंडक्टिविटी टाइप जो होता है, इसका बेसिक वर्किंग प्रिंसिपल ये रहता है कि आपके दो इलेक्ट्रोड्स आपके इसमें रहते हैं, इस सेंसर में। इन इलेक्ट्रोड्स में आपका लो वोल्टेज एसी सप्लाई रहती है। जैसे ही ये एक बीच में कंडक्टिव मटेरियल आता है और ये इन दोनों इलेक्ट्रोड्स को टच करता है तो आपका सर्किट पूरा होता है और ये बाहर आपको एक रीडिंग देता है। डिपेंडिंग ऑन that reading हमें ये पता चलता है कि अंदर हमारा टैंक के अंदर लेवल कितना है। फ्रेंड्स दोबारा समझिए, इसमें बेसिकली दो इलेक्ट्रोड्स होते हैं और इनमें बिल्कुल लो वोल्ट की एसी सप्लाई होती है। जैसे ही ये लिक्विड लेवल इसमें बढ़ता है और ये दोनों इलेक्ट्रोड्स को टच करता है, हमारा सर्किट कंप्लीट होता है और ये बाहर हमें रीडिंग देता है। इससे हमें ये पता चलता है कि हमारे टैंक के अंदर लेवल कितना है। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं इसके एडवांटेजेस की। इसका जो कॉस्ट होता है वो काफी कम होता है, सिंपल डिजाइन है, कोई भी मूविंग पार्ट नहीं है। ये प्रेशराइज्ड वेसल या फिर इवैक्यूएटेड वेसल में भी यूज किया जा सकता है, उससे इसके परफॉर्मेंस पे कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ता है। अगर फ्रेंड्स इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो process substance must be conductive, ये आपका तभी काम करेगा जब ये मटेरियल आपका कंडक्टिव नेचर का होगा, because इसका वर्किंग, इसका नाम ही है कंडक्टिविटी टाइप। अगर ये कंडक्टिव नेचर का नहीं होगा तो ये सेंसर आपका काम नहीं करेगा। Only point detection measurements can be obtained. And the third one, possibility of sparking makes it non suitable for flammable material. इस केस में स्पार्किंग होने के चांसेस हो सकते हैं, जिसकी वजह से हम इसको बेसिकली हाईली फ्लेमेबल मटेरियल्स के केस में प्रेफर नहीं करते हैं। ये याद रखिएगा फ्रेंड्स, इसको हम आपका स्पार्कलिंग मटेरियल या फिर फ्लेमेबल मटेरियल्स के केस में कभी भी यूज नहीं करते हैं, क्योंकि वहाँ पे आपका स्पार्क होने के चांसेस हो सकते हैं जिससे फायर पकड़ सकती है। फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करते हैं optical type of level transmitter. Friends optical type of जो level transmitter रहता है, इसमें बेसिकली ये देखिए, ये एक एलईडी लाइट जैसी रहती है और ये बाहर एक प्रिज्म जैसा बना रहता है। ये प्रिज्म आपका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे काम करता है। टीआईआर कुछ लोगों ने सुना होगा, मैं आपको बता देता हूँ, टीआईआर वो प्रिंसिपल होता है जिसमें जितनी भी लाइट निकलती है वो लाइट पूरी की पूरी अंदर ही रिफ्लेक्ट हो जाती है। इसको बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ये आप फिजिक्स में, में एक टर्म आता है, आप उसके इसे उसके अंदर पढ़ेंगे ऑप्टिक्स के अंदर। सो फ्रेंड्स मैं आपको बेसिक समझाता हूं। इसका बेसिक प्रिंसिपल क्या बोलता है कि जो भी लाइट यहां से बाहर निकल रही है, आपकी एलईडी लाइट जो भी बाहर आ रही है, अगर बाहर आपकी एयर प्रेजेंट है तो वो पूरी की पूरी लाइट आपकी रिफ्लेक्ट होके दोबारा रिसीवर तक पहुँच जाएगी और ये रिसीवर उस लाइट को मेजर करेगा। बट अगर बाहर आपका कोई लिक्विड भरा हुआ है, इन that case ये जो लाइट है ये लाइट आपकी बाहर भी ट्रांसमिट होगी। ये देखिए लाइट लॉस्ट इन लिक्विड, ये लाइट आपकी बाहर भी ट्रांसमिट होने लगेगी, जिसकी वजह से जो रिसीवर तक लाइट पहुंचेगी वो लाइट आपकी कम हो जाएगी। सो फ्रेंड्स ये बेसिकली ये चेक करता है कि इसने कितनी लाइट छोड़ी और रिसीवर पे कितनी लाइट रिसीव हुई, उसके बेस पे ये हमें ये बताता है कि हमारे जो टैंक के अंदर है वो कितना लेवल है। फ्रेंड्स याद रखिएगा, ये बेसिकली काम करता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के प्रिंसिपल पे। जितनी भी लाइट एलईडी हमारा छोड़ रहा है उतनी ही लाइट दूसरे पॉइंट पे रिसीवर रिसीव कर रहा है जब हमारा बाहर एयर प्रेजेंट है। बट जैसे ही हमारा बाहर लिक्विड आता है, in that case total internal reflection बंद हो जाता है और कुछ लाइट यहाँ पे भी लॉस होने लगती है और थोड़ी सी लाइट खाली इंटरनली रिफ्लेक्ट हो रही है। तो ये जो सेंसर है हमारा, ये कितनी लाइट हमारी रिफ्लेक्ट हो रही है उसको मेजर करता है और उसके बेस पे हमें ये बताता है कि इसके टैंक के अंदर हमारा कितना लेवल है। फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज की। फ्रेंड्स इसका एडवांटेज ये है कि इसमें कोई भी मूविंग पार्ट नहीं रहता है, छोटा सा साइज होता है एंड कॉस्ट इसका काफी कम है। बट इसका डिसएडवांटेज खाली ये है कि it is not suited for those applications where top mounting is necessary. ये उन एप्लीकेशंस में सूट नहीं होता है जहां पे टॉप माउंटिंग ही आपको करनी पड़े, because इसमें बेसिकली होता क्या है, अगर आपके वेपर्स या कुछ गर्म मटेरियल के वेपर्स जाके ऊपर लग गए तो ये आपका प्रॉपरली सेंस नहीं करता है। करते हैं capacitance type. So friends capacitance type capacitor जो कैपेसिटेंस टाइप जो level transmitter होता है ये बेसिकली आपका काम करता है कैपेसिटेंस के प्रिंसिपल पे। इसमें देखिए ये आपका एक प्रोब हो गया और ये आपका सेकंड हो गया आपका ये वॉल। ये बेसिकली इसको as a two surfaces consider कर रहा है और इसके बीच में ये कैपेसिटेंस, ये देखिए ये बाहर आपका कैपेसिटेंस मेजर कर रहा है। जैसे जैसे इसका लेवल बढ़ता जाएगा, इसके बीच में जो भी मटेरियल है उसके डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वजह से आपका जो है वो कैपेसिटेंस आपका इंक्रीज होता चला जाएगा। सो फ्रेंड्स याद रखिए इसका बेसिक वर्किंग प्रिंसिपल क्या रहता है कि ये प्रोब एंड वॉल इसको बेसिकली कैपेसिटर की दो प्लेट्स के तरीके से कंसीडर करता है और जैसे ही इसके अंदर आपका मटेरियल आने लगता है तो उस मटेरियल की डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट पानी का ज्यादा होता है तो है तो उसकी वजह से आपका जो इसके कैपेसिटेंस है वो कैपेसिटेंस बढ़ने लग जाता है। तो डिपेंड करते हुए कि हमारा जो कैपेसिटेंस की वैल्यू हमें कितनी मिल रही है, बाहर हम कैपेसिटेंस मेजर कर रहे हैं, उस कैपेसिटेंस की वैल्यू के हिसाब से हम बेसिकली यहाँ पे लेवल बता सकते हैं कि हमारे टैंक के अंदर कितना लेवल है। फ्रेंड्स अगर हम इसके एडवांटेज की बात करें तो it is useful in only small systems, ये इस छोटे सिस्टम्स में ज़्यादा यूज किया जाता है। It is very sensitive, ये काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है। Moving parts are not compose expose to fluid, जिसका एडवांटेज ये रहता है कि जो मूविंग पार्ट है वो फ्लूइड से एक्सपोज्ड नहीं होते हैं। It is good for use with slurries, अगर हम स्लरीज के केस में इसे यूज करते हैं तो ये अच्छा है। And the probe material for corrosive fluids is also available, इसके ये जो प्रोब का मटेरियल है वो कोरोसिव फ्लूइड्स के लिए इजिली अवेलेबल है मार्केट में, हम उसे यूज कर सकते हैं। बट फ्रेंड्स इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो it is badly affected by dirt and other contaminants. अगर कहीं पे डर्ट या फिर और कोई इंप्योरिटीज आ गई तो उसका इसके ऊपर रीडिंग पे गलत इंपैक्ट पड़ता है, वो आपको गलत रीडिंग देगा। Change in temperature affects the sensitivity, अगर आपका टेम्परेचर चेंज होता है तो भी इसकी सेंसिटिविटी वेरी करती है।
Recalibration required if measured material changes in composition. Friends capacitance आपका बेसिकली चेंज हो जाएगा अगर आपका जो भी अंदर मटेरियल है उसके कंपोजिशन पे या मॉइस्चर में डिफरेंस आए। फ्रेंड्स याद रखिएगा, आपका जो भी अंदर मटेरियल है उसके कंपोजिशन में या मॉइस्चर में कभी भी कोई चेंज आता है तो इस केस में आपको दोबारा आपके सिस्टम को कैलिब्रेट करना पड़ेगा, अदरवाइज आपको गलत रीडिंग ही मिलेगी। सो फ्रेंड्स होप आपको कैपेसिटेंस टाइप level transmitter का कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स हम बात करते हैं ultrasonic type level transmitter. Friends ये जैसे मैंने आपको अपने फ्लो ट्रांसमीटर्स के भी केस में बताया था, सेम level transmitter के केस में है। इसके केस में आप देखेंगे ऊपर से एक अल्ट्रासोनिक लाइट आती है, वो लाइट आपका नीचे आके लिक्विड से टकराएगी, इसके बाद में बैक होगी। जो हमारा transmitter और, और रिसीवर ये क्या करेगा, transmitter ने उस लाइट वेव को भेजा, रिसीवर ने उस लाइट वेव को रिसीव किया, ये बेसिकली उस टाइम इंटरवल को काउंट करेगा और उससे ये हमें डिस्टेंस निकाल के देगा कि बेसिकली आपका जो लिक्विड है वो कितने लेवल पे है। फ्रेंड्स ये देखिए, ultrasonic impulses emitted from the ultrasonic transmitter से रेज छोड़ी जाती हैं। इसमें क्या रहता है, it measure the time delay between, ये टाइम डिले को मेजर करता है transmitted and received signal. Signal कब छोड़ा गया और सिग्नल कब रिसीव हुआ, उस टाइम के बेस पे ये हमें ये बताता है कि टैंक के अंदर कितना लेवल है। सो फ्रेंड्स याद रखिएगा अल्ट्रासोनिक टाइप level transmitter का वर्किंग प्रिंसिपल। फ्रेंड्स इसके एडवांटेज देखते हैं। No physical contact with the process material. इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि इसका प्रोसेस मटेरियल से कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं होता है। सो, जहां पे भी हमारे काफी हैजार्डियस मटेरियल्स हैं वहां पे हम इसको इजिली यूज कर सकते हैं। एब्सेंस ऑफ मूविंग पार्ट्स, इसमें कोई भी मूविंग पार्ट नहीं होता है। Unaffected by change in composition, density, moisture. Material की डेंसिटी, मॉइस्चर या कंपोजिशन कुछ भी अगर चेंज होता है तो उसका इसकी रीडिंग पे कोई भी इंपैक्ट नहीं आता है। फ्रेंड्स अगर हम इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो ये काफी एक्सपेंसिव होता है और डस्टी वेपर्स अगर हो गए मेरे तो वो इसकी रीडिंग को इंपैक्ट करते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करते हैं differential pressure type transmitter. Friends अगर हम डिफरेंशियल प्रेशर ट्रांसमीटर्स की बात करते हैं तो बेसिकली इस केस में आप देखिए आपका एक transmitter नीचे लगाया जाता है और एक transmitter आपका ऊपर की तरफ लगाया जाता है वेसल में। ये बेसिकली क्या मेजर करता है, नीचे वाला आपके नीचे के पॉइंट का प्रेशर मेजर करता है और ऊपर वाला आपका ऊपर के पॉइंट का प्रेशर मेजर करता है कि ऊपर के पॉइंट पे कितना प्रेशर है, और डिपेंड करता है इन दोनों के प्रेशर डिफरेंस पे। Delta P is equal to rho G H, उसके बेस पे ये हमें हाइट कैलकुलेट करके देता है। हम सबको पता है कि P is equal to rho G H होता है, तो इस केस में ये डेल्टा पी मेजर करता है। यहाँ पे कितना प्रेशर है इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे कितना प्रेशर है, ये उस डेल्टा पी को मेजर करते हुए वहां से हमें delta P is equal to rho G H, ये वहां से हमें हाइट कैलकुलेट करके देता है, जो बेसिकली हमें इसके अंदर कितना मटेरियल है वो एग्जैक्ट क्वांटिटी हमें बताता है। फ्रेंड्स अगर हम इसके एडवांटेज की बात करें तो इसका जो इंस्टॉलेशन है वो काफी ईजी है, इसका रिमूवल भी बहुत ईजी है और ये एक्सपेंसिव भी काफी कम है in comparison to others. Friends अगर हम इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो इसकी रीडिंग गलत आएगी अगर हमारे मटेरियल की डेंसिटी चेंज होती है या फिर हमने मटेरियल कोई दूसरा मटेरियल चेंज करके हम यूज़ कर रहे हैं तो इन that case हमें उसकी डेंसिटी चेंज करनी पड़ेगी अदरवाइज़ ये हमारा गलत रीडिंग देगा। Second friends it is mostly use for clear liquids इसको बेसिकली हम क्लियर लिक्विड्स के केस में ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं। सो फ्रेंड्स ये हो गया मेरा differential type level transmitter friends दोबारा सुनिए। ये बॉटम के प्रेशर को मेजर कर रहा है, ये टॉप के प्रेशर को पॉइंट मेजर कर रहा है और इस transmitter को रीडिंग दे रहे हैं। ये transmitter क्या करेगा? Delta P is equal to rho g H दोनों के बीच के प्रेशर डिफरेंस को रो जी एच के फॉर्मूले में रखेगा और वहाँ से हाइट कैलकुलेट करके आपको लिक्विड का लेवल दे देगा कि वेसल के अंदर कितना लेवल है। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ radar type friends radar type का वर्किंग प्रिंसिपल पूरा का पूरा अल्ट्रासोनिक के ही जैसा है। इसमें देखिए, ये जो रेडार टाइप है, ये आपका बेसिकली एक, ये रेडार टाइप transmitter ये एक माइक्रोवेव आपका सेंड करता है। वो माइक्रोवेव यहाँ के सरफेस पे आती है। ये देखिए, ये माइक्रोवेव आई और ये टकरा के वापस चली गई। सो फ्रेंड्स ये बेसिकली वही सेम काम कर रहा है। ये देख रहा है कि कब मैंने सिग्नल छोड़ा और कब सिग्नल transmitter ने ट्रांसमिट किया और कब रिसीवर पे रिसीव हुआ। ये बेसिकली उसी टाइम पीरियड को कैलकुलेट करता है कि सिग्नल कब छोड़ा गया और सिग्नल कब रिसीव किया गया। Depending on the basis of that time period ये हमें एग्जैक्ट लेवल बताता है कि जो भी हमारा टैंक है उसके अंदर एक्चुअल में कितना लेवल है लिक्विड का। सो फ्रेंड्स अगर हम बात करते हैं इसके एडवांटेजेस की तो इसका एडवांटेज ये है कि no physical contact with the process material इसका प्रोसेस मटेरियल के साथ में कोई भी फ़िज़िकल कॉन्टैक्ट नहीं होता है। एब्सेंस ऑफ़ मूविंग पार्ट्स इसके केस में कोई भी मूविंग पार्ट नहीं होता है। Third one it is highly accurate suitable for all type of liquids and no need of doing calibration again and again इसका डिसएडवांटेज फ्रेंड्स ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है and friends limited detection range इसकी जो डिटेक्शन रेंज है, वो काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड होती है। सो फ्रेंड्स होप आपको different type of level transmitters हमारे कितने तरीके के होते हैं जो हम इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं, वो आपको क्लियर हो गया होगा। सो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा लेक्चर अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना ज़्यादा अपने फ्रेंड से शेयर कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए। फ्रेंड्स कल हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपसे बार बार इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है। कल हम डिस्कस करेंगे ग्लास लाइन्ड रिएक्टर्स के बारे में। ग्लास लाइन रिएक्टर्स क्या होते हैं, उन्हें हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, उनमें बेसिकली क्या हमें एडवांटेज मिलता है, क्या उसके डिसएडवांटेज होते हैं, उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। सो फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें हम कल डिस्कस करेंगे अपने लेक्चर में, जो होगा ग्लास लाइन रिएक्टर्स के बारे में। Till then good bye have a nice day.